दिल्ली के रोहिनी इलाके में होने वालमी के समाज के सबसे बड़े मेले भगवान वालमी के मेले में इस बार समाज की महीला शक्ति भी पूरा जोर लगा रही है कि समाज को संगजित करने में वो अपनी भूमी का निभाए और मेले में जादा से जादा संख्या में महीलाओं की भी भागिदारी हो वालमी के समाज चेतना संगठन द्वारा 10 अक्टूबर को जापानी पार्क में होने वाले इस मेले की तैयारियों के लिए महीलाएं भी जुट गई है रोहिने में हो रही ये मीटिंग भी उसी का एक हिस्सा है दिल्ली के अलग-अलग इलाकों से आई इन महीलाओं ने कहा कि इस मेले में बड़ी संख्या में महीलाओं शामिल होंगी जालें और उनको घर से निकालके अपनी मेले में जो शोर से आमें दिख है और आप आईए एक तरफ संगठन के अध्यक्षी कर्म सिंग कर्मा अपने प्रमुख साथियों सहीत दिल्ली के सभी इलाकों में जाकर समाज की प्रमुख लोगों की मीटिंग ले रहे हैं तो महिलाएं भी अपने अपने स्तर पर अपनी भूमी का निभाने को तयार हैं कर्म सिंग कर्मा का कहना है कि उनका समाज बहुत भोला समाज जरूर है लेकिन बेवकू और कमजोर नहीं और केजरी वाल ने जैसे हमारे समाज गोन देखा किया है लेकिन ये आज तक का इतियास है बालमी की समाज जिसके साथ भी जुड़ता है उसी का दात्रिलग होता है इन महिलाओं की तैयारियां और कर्मा के देवर बता रहे हैं कि इस मेले के माध्यम से वालमी की समाज अपनी ताकत का भी आइसास करा रहा है। इस मेले में देश भड़ से वालमी की समाज की गणमानने लोग भी बड़ी संख्या में पहुँच रही हैं। अब तक का सबसे कामियाब मेला तो होगा ही। साथ ही ये समाज, देश और दिल्ली को एक संदेश भी देगा। आपको भी यदि मेले से जुड़ी जानकारी चाहिए तो दिल्ली दरपन टीवी को सबस्क्राइब करें और भगवान वालमी की मेले की फेस्बुक पेच को लाइक करें।